मई 2008 जयपुर में 8 सीरियल ब्लास्ट। इन सिलसिलेवार धमाकों में 71 लोगों की जान चली गई थी और 185 लोग घायल हो गए थे। मामले में लंबी जांच और कोर्ट ट्रायल के बाद साल 2019 में जयपुर की निचली अदालत ने चार आरोपियों को दोषी करार देते हुए फांसी की सजा सुनाई थी। लेकिन 29 मार्च 2023 को राजस्थान हाईकोर्ट ने इस मामले में फैसला पलट दिया और आरोपियों को बरी कर दिया। नमस्कार, मैं अमित दीवान और आज बात इस 15 साल पुराने मामले की जिसने पूरे देश को दहला कर रख दिया था। ये तारीख थी 13 मई 2008। पिंक सिटी से मशहूर जयपुर में चांदपोल बाजार नाम से एक जगह है। यहाँ हनुमान जी का एक पुराना मंदिर है और मंगलवार का दिन होने के कारण इस मंदिर पर रोजाना से कुछ ज्यादा ही भीड़ मौजूद थी। बजरंग बली के दर्शन के लिए सैकड़ों श्रद्धालु जुटे हुए थे और इसी बीच घड़ी में जैसे ही साढ़े सात बजे मंदिर में बज रहे घंटे की आवाज न जाने कैसे धमाके की आवाज में बदल गई। थोड़ा होश लोगों को आया तो देखा कि चारों तरफ धूल धुआं है और कुछ भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा है। कान कुछ सुनने लायक और त्वचा कुछ महसूस करने लायक हुई तो जिंदा घायल लोगों के आगे कम से कम 20 से ज्यादा लाशें बिखरी पड़ी थी। ये धमाका हनुमान मंदिर के ही आगे बने पार्किंग स्टैंड में हुआ था और जो लोग जद में आए उनके तो चीथड़े उड़ गए और जो समझ गए कि यहाँ क्या कुछ हुआ वो जल्दी जल्दी इधर उधर भागने लगे। लेकिन भागकर कहाँ जाते? भागकर लोग जैसे ही चांदपोल चौक पहुंचे तो सामने से ही बदमाश लोग की भीड़ भागती नजर आई। वो लोग जयपुर के त्रिपोलिया बाजार से भाग आ रहे थे, जो ठीक इसी समय हुए एक और ब्लास्ट का शिकार बने थे। तब ऐसा ही धमाका जयपुर की छोटी चौपड़ में भी हुआ था। बदहवास लोग वहां से भी भागे तो साथ लगे जौहरी बाजार में धमाका हो गया और अब तक लोगों को समझ आ गया था कि उनके शहर में सीरियल ब्लास्ट हो रहे हैं। उस दिन जयपुर शहर में एक के बाद एक आठ ब्लास्ट हुए और पिंक सिटी उस दिन खून से लाल हो चुकी थी। इस धमाके के बाद जांच का दौर शुरू हो गया था और राजस्थान सरकार ने मामले का जल्द खुलासा करने के लिए और आतंकियों को गिरफ्तार करने के लिए Anti-Terrorism Squad यानी एटीएस का गठन किया था। पुलिस ने इस मामले में कुल तेरह लोगों को आरोपी बनाया था। इनमें से तीन आरोपी अभी भी फरार हैं, जबकि तीन हैदराबाद और तीन दिल्ली के जेलों में बंद हैं। और साल 2019 में 11 साल बाद जयपुर की निचली अदालत ने चारों आरोपियों को दोषी करार दिया था और आरोपियों को यूएपीए के तहत दोषी ठहराया गया और एक को बरी भी कर दिया गया था। इस मामले की सुनवाई में विशेष अदालत के जज अजय कुमार शर्मा ने फैसला सुनाया था। एटीएस की जो थ्योरी इस मामले में सामने आई थी उसके मुताबिक इंडियन मुजाहिदीन ने इस ब्लास्ट की जिम्मेदारी ली थी और 2008 में 12 आतंकी दिल्ली से बस में बम लेकर जयपुर आए थे। जयपुर में ही उन्होंने नौ साइकिलें खरीदी और इन्हीं साइकिलों में बम लगाकर टाइम सेट करके अलग-अलग जगहों पर खड़ी कर दी थी।
इसके बाद आतंकी शताब्दी एक्सप्रेस से दिल्ली आ गए थे। आतंकियों ने 9 बम लगाए थे, जिसमें 8 तो 16 मिनट में फट गए थे, लेकिन नौवें बम को एक गेस्ट हाउस के पास प्लांट किया गया था। इसके फटने का समय बाकी ब्लास्ट से डेढ़ घंटे बाद का था, लेकिन बम डिफ्यूजन स्क्वाड ने इसे फटने के टाइम के कुछ मिनट पहले डिफ्यूज कर दिया था। अब इस मामले में हाईकोर्ट ने साइकिल खरीदने वाली थ्योरी के कारण ही दोषियों को बरी कर दिया है। जस्टिस पंकज भंडारी और जस्टिस समीर जैन की बेंच ने इस मामले में बीते 48 दिनों से सुनवाई कर रही थी। उन्होंने 2019 में निचली कोर्ट के फैसले को बदलने से पहले कहा कि एटीएस को ब्लास्ट के 4 महीने बाद पहली बार साइकिल खरीदने की सूचना मिली, तो उन्हें 3 दिन बाद किसने बताया कि आतंकियों ने जयपुर आकर साइकिल खरीदी थी। कोर्ट ने यह भी कहा कि 13 मई को ही आतंकी आए, साइकिल खरीदी, बम लगाए और उसी दिन शताब्दी एक्सप्रेस से चले गए। ये कैसे हो सकता है? कोर्ट ने कहा कि जांच अधिकारी कुछ भी ठीक से सिद्ध नहीं कर सके हैं। हाईकोर्ट ने मामले की सुनवाई करते हुए कहा कि मामले में जांच एजेंसियों को उनकी लापरवाही के लिए जिम्मेदार ठहराना चाहिए। बदन में सिरहन पैदा कर देने वाली उस शाम को आज 15 साल बीत चुके हैं और जयपुर के सीने में उस रोज जो जख्म हुआ, इन 15 सालों में उसे कई बार कुरेदा गया और आज उसकी याद फिर इसलिए आ गई है क्योंकि राजस्थान हाई कोर्ट ने मामले के 4 दोषियों को मिली फांसी की सजा को पलट दिया है। वहीं राज्य सरकार फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट जाने की तैयारी में है और इन चारों आरोपियों को जयपुर जिला कोर्ट ने न सिर्फ दोषी माना था बल्कि फांसी की सजा भी सुनाई थी। आज के एक्सप्लेनर में इतना ही। ऐसे और वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए IANS TV.